हम शुरू से पढ़ते आ रहे हैं कि Google ने यूजर्स को बेस्ट रिजल्ट दिखाना है उसके लिए सर्च क्विरी तो मैटर करती है लेकिन जूजर का कॉंटेक्स भी मैटर करता है कॉंटेक्स में सबसे इंपॉर्ण जो फैक्टर है वो लोकेशन है कि जूजर कहां पे है उसको उस वक्त उस लम्हें क्या चाहिए होगा तो गूगल ये चीज़ें बड़ी consuming करता है तो लोकेशन को ऑंडरसेंड करने के लिए और उसको बैटर रिजल्ट दिखाने के लिए गूगल लोकल रिजल्ट को पहले लेकर आता है और इंटरिनेशन रिजल्स को बात में लेकर आता है तो for example अगर आप एक मार्केट में खड़े होके पिज़ा रेस्टराइट ढूंडे या कोई और रेस्टराइट ढूंडे क्या आपको लघोर के अंदर लघोर के रेस्टराइट चाही होंगे या लघोर के अंदर आपको नियू योगर के रेस्टराइट दिखाय जए तो यह कि इनन आपको लहोर बे लहोर के रेस्टरंट चाहिए या आप जिस भी शहर में हैं जिस भी लोकालिटी में हैं आपको वही के रिजल्ट्स आसपास चाहिए होगे Google यह चीजें अंडर्सेंड करता है और Google इसको मेजर भी करता है डॉमेंज के अंदर भी असल में यह चीज़ वैलिड हैं तो इसलिए जब कंट्री बेस्ट टॉप लेवल डॉमेंज लाँच होई हैं तो यह सारी चीज़ें गूगल ने उसके साथ असोसियेट की और अब गूगल एक्चुली में आपको रैंकिंग बेतर देता है अगर आप लोकल कंट्री लेवल डॉमेंज रखेंगे तो फॉर एग्जेंपल मैं अपने स्टोर की बात करूँ हमारा जो ABC Mobile स्टोर है उसकी डॉट कॉम डॉमें है अब डॉट कॉम एक जिनेरिक गलोबल डॉमें है तो अगर मेरा बिजनस गलोबल है तो डॉट कॉम रखना समझ आती लेकिन अगर मेरा बिजनस सिरफ पाकिस्तान में है तो आपके ख्याल में इन दो डॉमेंज मेंसे कौन सी डॉमें बेतर है जा ABC Mobile dot com बेतर लग रही आपको या ABC Mobile dot P k बेतर लग रही आपको जो भी लगे basically dot P k बेतर है क्योंकि Google इसको prefer करता है Google यह समझता है कि अगर आप पाकिस्थानी बिजनस हैं और अगर आप पाकिस्थानी ओर्डियन्स को target कर रहे हैं तो आपको पाकिस्थानी domain रखनी चाहिए इससे लोगों को भी association होती है कि भाई local business है और यह मेरी जादा need पूरी कर सकता है और कि global business जिसको शायद पता भी ना हो कि पाकिस्थान में उसको user उसको चाहिए कुछ data वगरा या उनका focus ही ना हो आपका country यह चीज बहुत important है यह देखरे में तो बजाहर एक छोटी सी चीज लग रही है लेकिन Google के लिए बहुत important है तो Google आपको ranking boost देता है तो मैं आपको इसकी example इस तरह से दे सकता हूँ कि अगर दो websites हैं avcmobiles.com और xyzmobiles.pk तो पाकिस्थान में अगर audience सर्च कर रही है आप जितनी मरजी SEO दोना पर कर लें मतलब दोना पर बराबर SEO करें तो जो एक ranking factor रहना वो local domain का उसको आप beat नहीं कर सकेंगे वो win कर जाएगा local market पाकिस्थानी market में कि उसकी domain भी local थी चाहे कि आपकी बाकी सारी SEO effort सेम थी आपने same optimization की, सब कुछ सेम किया लेकिन चुक्कि उसकी domain local थी गोल उसको पहले rank करेगा आपको वो कम number देगा क्योंकि आपने domain local बॉदर नहीं किया कि आप अपने उस country में या उस audience के लिए आप अपनी domain बाय कर सकें तो यहाँ पर एक चीज़ आपने धियान में रखनी है कि आपने जिस भी मुलक में business कर रहे हैं आप रहे कोशिश करनी है कि उसकी local domain लेनी है अकसर client को पसंद नहीं आ रही हूँ ठीकि हम को यह और domain लें मैंने आपको पहले कहा कि आप domain name ना change कर रहे हैं क्योंकि हर एक का business अपना उसका नाम होता है उस पे आप बहत ज़्यादा नहीं कर सकते वो रखना चाहें तो रख सकते हैं मैंने आपको यह भी कहा कि आप www ना निकालें अगर वो नहीं चाहते हैं निकालना क्योंकि इसमें इतना दादा फरक नहीं पड़ता लेकिन मैं आपको इस पे कहूँगा कि इस पे आप ज़रूर उनसे जिद करें इसलिए कि यह आपकी SEO बेतर करेगी अगर आप US के अंदर हैं तो .com चलाने की बज़ए .us लें ताके आप .com की जगा .us को रेंक करवास रखें होता जी है कि अगर आप multiple country में बिजनस कर रहे हैं तो हर country की डुमेन लेते जाएं अगर आप पाकिसान में हैं तो .p के लें अगर आप UAE में हैं तो .ae लें चुक्छे आपको ब्रैंट है और .com भी आपको चाहिए तो आप .com भी अपने पास रखें ताके वह कोई और ना ले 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 वो भी ब्रैंड आपके पास रहे तो आपने जब भी बिजनस करना है अपने लोकल कंट्री की डुमेंज लाज़मी लेनी है और जब SEO की बात आएगी जब आप SEO करेंगे तो यह कोशिश करनी है कि लोकल डुमेंज पर SEO करें .com को रीडिरेक्ट कर लें जो कि मैंने 301 रीडिरेक्ट पहले बताया था आपको आप वो 301 रीडिरेक्ट लगा लें कि अगर कोई ABCMobiles.com खोलें तो आटमेटिकल यह ABCMobiles.PK पर ही लेंड करें और .PK की होने की वज़ा से आप बाकी website से उपर आ जेंगे जो .com में ही पाकिसानी audience को टागट कर रही होंगी